Hello friends, my name is Sumant और आज हम फिर से लेकर आए हैं आपके लिए Current Affairs पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। हमने ये क्वेश्चंस फ्रेम किए हैं पीआईबी से, द हिंदू से, इंडियन एक्सप्रेस से और जो दूसरे न्यूज़पेपर हैं टाइम्स ऑफ इंडिया वगैरह उससे। कल हमने डिस्कस किया MCQs जो कि हमने फ्रेम किए थे 1 July एंड 2 July के न्यूज़पेपर से। आज हम डिस्कस करेंगे 3 July और 4 July के क्वेश्चंस और आगे हम डिस्कस करेंगे 5 July एंड 6 July के क्वेश्चंस। तो चलिए हम देखते हैं पहला सवाल। दोस्तों हमारा पहला सवाल है इकोनॉमी सेक्शन से। ये जो क्वेश्चन है वो आपको Prelims में हेल्प करेगा, प्लस जो जीएस मेंस का जो पेपर 3 है, जीएस 3, उसमें भी आपको जो मनी लॉन्ड्रिंग का जो टॉपिक है उसमें आपको हेल्प करेगा। दोस्तों अभी कुछ दिनों पहले सरकार ने करीब 1 लाख कंपनियों को डी रजिस्टर्ड कर दिया। अब न्यूज़ आई द हिंदू में कि deregistered firms to face money laundering probe. ये प्रोब कौन करेगा? ये प्रोब करेगा हमारा इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट। तो दोस्तों इस, इस न्यूज़ में कई सारे टर्म्स यूज हुए हैं। पहला है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट का, दूसरा है रजिस्ट्रार ऑफ, ऑफ कंपनीज। तो दोस्तों दोनों के बारे में हमने क्वेश्चंस फ्रेम किए हैं, चलिए उनको देखते हैं। पहला सवाल है consider the following statements regarding enforcement directorate. पहला statement, the ED is a law enforcement agency and economic intelligence agency responsible for enforcing economic laws and fighting economic crimes in India. सही है क्या? जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल सही है। ये जो ईडी है वो कौन से इकोनॉमिक लॉ को इन्फोर्स करता है? ईडी का काम है, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट का काम है दो लॉज को इन्फोर्स करना। कौन सा? पहला है फीमा। फीमा का फुल फॉर्म क्या है? फीमा का फुल फॉर्म है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999। दूसरा एक्ट कौन सा है? दूसरा एक्ट है PMLA, prevention of money laundering act 2002। तो दोस्तों ये है पहला स्टेटमेंट, ये सही है। दूसरा स्टेटमेंट देखिए, it is part of department of revenue. सही है क्या? जी हाँ दोस्तों, हमारा जो वित्त मंत्रालय है उसका जो डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू है इसका ये एक पार्ट है। सेकंड भी सही है। It comprises officers of IRS, IPS and IAS. दोस्तों आपको इसमें कंफ्यूजन हो सकता है कि यार इसमें आईआरएस तो सही है, इसमें IAS तो सही है, मगर इसमें IPS क्यों हुआ? दोस्तों इसमें तीनों होते हैं। इस ऑफिस में आपको IPS भी मिलेंगे, आईआरएस भी मिलेंगे और इसमें आपको IAS भी मिलेंगे। मेरा तीनों स्टेटमेंट सही है। चौथा देखिए, it was established in 1980 after emergency. दोस्तों इसकी स्थापना की गई थी 1956 में, 1980 में नहीं। मेरा फोर्थ स्टेटमेंट जो है वो गलत है। आंसर क्या हुआ? आंसर हुआ 1 2 3। कौन सा है आंसर? आंसर है बी, 1 2 3 ओनली आर करेक्ट। इसका जो ओरिजिन हुआ था वो हुआ था 1 मई 1956 को। इसका नाम रखा गया था उस वक्त इन्फोर्समेंट यूनिट। उन्नीस सौ में इसका नाम चेंज किया गया एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। इसका प्राइम ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका प्राइम ऑब्जेक्टिव है दो एक्ट को एनफोर्स करना। कौन सा? पहला है फीमा, दूसरा है पीएमएलए, जो कि मैंने आपको बताया। It is a investigation agency, जो कि मैंने पहले आपको बताया था, देखिए यहाँ पर लिखा था हमने, ये एक इकोनॉमिक इंटेलिजेंस एजेंसी है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में, जिसको हेड करता है डायरेक्टरेट ऑफ इन्फोर्समेंट। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है वन टू थ्री ओनली। अगला सवाल देखते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों बहुत, बहुत ही ईजी है, पूछ रहा है हेडक्वार्टर ऑफ ईडी कहाँ पर है? न्यू दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, चेन्नई। अभी मैंने आपको बताया इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन मैंने फ्रेम किया है उसी कंपनी पर जो, अ, उसी ऑर्गेनाइजेशन पर जो है रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज। देखिए यहाँ पर मेंशन किया था, यहाँ पर मेंशन किया था the registrar of company has removed this one lakh companies from the register. कौन सा रजिस्टर? अभी मैं बताता हूं आपको। देखिए सवाल कह रहा है consider the following statements regarding ROC. ROC is an office under Ministry of Corporate Affairs. सही क्या? जी हाँ दोस्तों, ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के अंतर्गत काम करता है, पहला सही है। It deals with administration of Companies Act. सही है क्या? जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल सही है, ये कंपनी एक्ट को एडमिनिस्टर करता है। There are currently twenty two register of companies. जी हाँ, ये भारत के जो स्टेट्स हैं, भारत के जो मेजर स्टेट्स हैं, उनमें, उनमें ये काम करता है। मेरा थर्ड भी सही है। It registers company in states and union territories, ये भी सही है। इसको, ये जो आरओसी है वो कंपनीज एक्ट के अंतर्गत जो कंपनी रजिस्टर करना चाहती है उसको वो रजिस्टर करता है। फोर्थ सही है मेरा। It maintains registry of records, जी हाँ दोस्तों ये करता है। Related to company register with them but nobody can access this register. ये जो लाइन है वो गलत हो गई। ये एक रिकॉर्ड तो मेंटेन करता है मगर उस रिकॉर्ड को कोई भी पब्लिक उसको एक्सेस कर सकता है एक नॉमिनल सा फी दे करके। मेरा वन टू थ्री फोर सही है, मेरा फिफ्थ ऑप्शन जो है वो गलत है। आंसर क्या हुआ? आंसर हुआ one two three and four only. दोस्तों ये जो कम, ये जो आरओसी है इसका काम क्या है? ये काम करता है कंपनी एक्ट रजिस्टर करता है, जो कंपनीज हैं उनको रजिस्टर करता है उनके स्टेट्स में जो और जो यूटीज में है उनमें जो काम कर रहे हैं वो। तो ये था दो क्वेश्चन हमारे मनी लॉन्ड्रिंग सेक्शन से, इकोनॉमिक सेक्शन से। अगला सवाल देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों है ये आईआर से। हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी गए हैं अभी इजराइल। तो देखिए ये जो न्यूज़ है पुरानी है तो उसमें वो जाने वाले थे, ठीक है, तो उस पर एक क्वेश्चन फ्रेम किया है हमने। सवाल है which of the following is true about Israel. Modi will be first Indian prime minister to visit Israel. सही है क्या? जी हाँ दोस्तों, इनके पहले किसी भी पीएम ने इजराइल में विजिट नहीं किया, पहला सही है। मोदी जी प्रथम प्रधानमंत्री थे। The Israel is a country in the Middle East of on the southern east shore of the Mediterranean Sea and north shore of Red Sea. सही है क्या? देखिए ये है मेडिटेरेनियन सी, देख रहे हैं आप यहाँ पे जो मेडिटेरेनियन सी है उसका साउदर्न शोर, ठीक है, देखिए ये है इसका साउदर्न शोर, इस पर ये बसा हुआ है इजराइल। मेरा सेकंड भी सही है।
Israel has land borders with Lebanon, Syria, Jordan, Palestinian territories, West Bank and Gaza Strip and also Egypt. सही है क्या दोस्तों? ये है इजराइल, इसकी बाउंड्री लगती है इजिप्ट से, देख ही रहे हैं आप। फलस्तीन से तो टच करता ही करता है, सीरिया से टच करता है, यहाँ पर है ले-, लेबनान, उसे टच करता है, ये है जॉर्डन, इससे भी टच करता है, ये वेस्ट बैंक है, इससे भी टच करता है। तो यहाँ पर लेबनान से, जॉर्डन से, सीरिया से, फलस्तीन, वेस्ट बैंक, इन सबसे टच कर रहा है इसकी बाउंड्री। थर्ड जो है वो सही है। इजराइल के economy and technology centre is Tel Aviv. जी हाँ दोस्तों, ये सही है, ये उसका एक मेजर सिटी है, मगर इसका जो कैपिटल है वो जेरूसलम में है। सही है क्या? जी हाँ दोस्तों, ये सही है, फोर्थ भी सही है। आंसर क्या है? आंसर है 1, 2, 3 and 4, C is the right answer. दोस्तों देखिए, यहाँ पर है डेड सी, जो इसी इलाके में है, कहाँ पर है? मिडिल ईस्ट में है। यहाँ देख रहे हैं मेडिटेरेनियन सी है, ठीक है, ये इजिप्ट है, और यहाँ पर आपको दिखेगा जो स्वेज कैनाल है वो वाला। दोस्तों जो अगला न्यूज़ आया है द हिंदू में, वो ये कह रहा है कि जो एरोसोल्स हैं वो जो इंडियन मानसून है उसका स्ट्रेंथ कम करते हैं, जो ड्यूरेशन है बारिश की उसको वो कम करते हैं। Aerosols from vehicular exhaust, half burned crop residue, dust and chemical effluents may be weakening the life giving rainy season even more than greenhouse gases. इतना हानिकारक है ये एरोसोल्स। तो इस पर हम सवाल, इस पर हमने एक क्वेश्चन फ्रेम किया है। सवाल देखिए, which of the following are correct regarding aerosols? Aerosols from vehicular exhaust, half burnt crop residue, dust and chemical effluents may be weakening the life giving rainy seasons. सही है क्या? जहां दोस्तों अभी मैंने आपको बताया ये जो बात, बात है वो सही है। डस्ट क्लाउड्स, डस्ट के जो क्लाउड्स हैं shield the earth from sun's rays. देखिए ये है पृथ्वी, ये है इसका एटमॉस्फेयर, यहाँ पर है कहीं सूरज, ठीक है, सूर्य की रोशनी आई, ये जो एरोसोल होंगे वो कहाँ बिखरे होंगे? ये बिखरे होंगे हमारे एटमॉस्फेयर में। तो ये जो सूर्य की जो रोशनी आ रही है उसको वो शील्ड करता है, नीचे आने से रोकता है। तो क्या होगा, जो लैंड का और सी का जो टेम्परेचर है उसको वो बढ़ने नहीं देता। अब जब टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा तो क्या होगा, जो टेम्परेचर डिफरेंस है दोस्तों वो ज़्यादा नहीं होगा, जो मानसून है वो वीक हो जाएगा। मानसून किससे डेवलप होता है? Monsoon is produced by the difference of temperature between the two, two क्या, लैंड एंड सी। तो जब टेम्परेचर डिफरेंस ज़्यादा नहीं होगा तो क्या होगा, जो मानसून है वो वीक होगा। पहला दे रहा है कि क्या हो रहा है, दूसरा दे रहा है कि क्यों हो रहा है। मेरा फर्स्ट सही है और सेकंड में सही है। आंसर क्या है? आंसर है C, both 1 and 2 are correct. यहां पर हमने बात की एरोसोल्स की। एरोसोल होते क्या हैं? Aerosol is a colloid of fine solid particle और लिक्विड ड्रॉपलेट्स इन एयर और अदर गैसेज। दोस्तों जो कोलाइड होगा वो गैस में होगा। ये जो एरोसोल होंगे वो दो तरह के होंगे, पहले होंगे नेचुरल, दूसरे होंगे आर्टिफिशियल्स।
जो फॉग होता है, जो फॉरेस्ट का जो एक्सटेस होता है, वो सब क्या है? वो सब नेचुरल एरोसोल्स हैं। आर्टिफिशियल क्या है? डस्ट हो गया, पार्टिकुलेट मैटर हो गया, जो अब देखते हैं ना PM matters, particulate air pollutants, ये सब हैं। और जो स्मोक है ये सब आर्टिफिशियल्स, आर्टिफिशियल एरोसोल्स हैं। UPSC prelims में इस पर काफी सारे क्वेश्चन आते रहते हैं दोस्तों, इसलिए हम देखा एक और सवाल। Aerosol is a colloid of fine solid particles और लिक्विड ड्रॉपलेट्स इन एयर और अदर गैसेस, हमने अभी बताया। For what all purposes can aerosol be used, किस लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं इन एरोसोल्स को? Medical treatment of respiratory illness, सही क्या? जी हाँ दोस्तों, इसमें सही कर सकते हैं हम लोग। डिस्पर्सल ऑफ पेस्टिसाइड्स, ये जो एरोसोल्स होंगे उनको एक मीडियम प्रोवाइड करेंगे, इस तरह हम लोग जो पेस्टिसाइड है उसको हम लोग डिस्पर्स कर पाएंगे। सेकंड सही है। यूज्ड इन नैनो टेक्नोलॉजी, इसमें इसका इस्तेमाल नहीं होता। मेरा फर्स्ट एंड सेकंड ही सही है केवल, मेरा आंसर है ए। यहाँ पर हमने दिखाया है कि जो हेज है, डस्ट है, पार्टिकुलेट मैटर है और जो स्मोक है वो सब एग्जाम्पल हैं एरोसोल्स के। इसका एग्जाम, इसका यूज क्या है एरोसोल का? इसका इस्तेमाल होता है to, to deliver deodorants, paints in sprays. आप जो स्प्रे लगाते हैं, आप जो डिओ, आप जो डिओ लगाते हैं उसमें आपको एरोसोल पाया जाता है। For dispersal and agriculture application of pesticide, ये भी सही है। For medical treatment of respiratory disease and in fuel injection systems, इन सब में जो है वो एरोसोल्स का इस्तेमाल होता है। जो एरोसोल स्प्रे है, जो एटमाइजर नोजल है, नेबुलाइजर है, इलेक्ट्रो स्प्रे है, इन सब में इनका इस्तेमाल होता है। इन सब के जरिए जो एरोसोल होता है उसको जनरेट किया जाता है, ठीक है। इसके बाद द हिंदू में आया एक एडिटोरियल जिसमें उन्होंने ये कहा कि जो IAS के जो कैडर्स हैं वो जो मोसुल का जो इलाका है वहाँ से वो रिट्रीट कर रहे हैं। तो सवाल पूछ रहा है, the Grand Al Nuri mosque is located in which country? Iraq, Iran, UAE, Pakistan. अगर आपने ये लाइन पढ़ी होगी, अगर आपने ये एडिटोरियल पढ़ा होगा तो आपको समझ में आएगा। The capture by Iraqi forces of the Grand Al Nuri mosque in Mosul, ये जो मॉस्क है वो कहाँ है? ये है मोसुल में। यहाँ पर इराकी फोर्सेस काम कर रहे हैं, मतलब क्या होना चाहिए? ये जो मोसुल का जो इलाका है वो इराक में होना चाहिए। ये जो मॉस्क है, ये जो मस्जिद है वो कहाँ होना चाहिए? इराक में होना चाहिए। आंसर क्या है? आंसर है ए, इराक। इसके बारे में एक खास बता दूं दोस्तों कि ये जो मस्जिद है, इसी मस्जिद से जो IAS का जो लीडर था अबू बकर अल बगदादी, उसने अपना जो खलीफेट है उसको उसने डिक्लेयर किया था। कब किया था? July 2014 में, ठीक है। आंसर क्या है? आंसर है ए, इराक। दोस्तों इसी ट्यूटोरियल में कुछ क्वेश्चंस और डिस्कस किए हमने, जैसे कि इसमें एक टर्म्स आया था कुर्दिश का, जो कुर्द है वहाँ पर और जो मोसूल है उसका। तो हमने क्वेश्चन फ्रेम किया है consider the following pairs, region जो कि न्यूज़ में है और कंट्री, रक्का, मोसूल, गोजा, कंट्री है सीरिया, इराक, नाइजीरिया। मोसूल कहाँ है? मोसूल तो इराक में है ही, अभी मैंने आपको बताया। मेरा सेकंड सही है। जब मेरा सेकंड सही तो मैंने क्या किया, मैंने एलिमिनेट किया ए, मैंने एलिमिनेट किया डी, बचा क्या?
Two three, two three and one. B और सी दोनों में टू थ्री है, इसीलिए हमें थ्री को देखना नहीं है। अगर हमें पता नहीं भी होता तभी कोई प्रॉब्लम नहीं थी। हमें देखना यह है कि रक्का क्या ये सीरिया में है। अगर ये सीरिया में है तो मैं लगाऊंगा सी, अगर सीरिया में नहीं है तो मैं लगाऊंगा बी। ठीक है, तो देखिए ये जो रक्का है वो सीरिया में ही है। इसका नाम क्या है पूरा? इसका नाम है अल रक्का। ठीक है, तो सीरिया, तो जो रक्का है वो कहाँ है? सीरिया में है। आंसर है मेरा C, one two and three. Gwoza कहाँ है? ये है नाइजीरिया में। देखिए अब मैंने आपको एक मैप दिखाया, इसमें मैंने जो बाकी जो एरिया है उसको मैंने कवर किया है। यहाँ देखिए ये है मोसुल जो कि है इराक में, बगदाद तो इराक में है ही। अरबिल ये भी इराक में है, किरकुक ये भी इराक में है। ठीक है, यहाँ है सीरिया। अलेप्पो कहाँ है? अलेप्पो दोस्तों काफ़ी न्यूज़ में रहा है। अलेप्पो यहाँ है, अलेप्पो ये सीरिया में है। दमिश्कस ये है राजधानी सीरिया की। गोलान हाइट्स यहाँ देख रहे हैं आप, ये है इजराइल, यहाँ है लेबनान, ये देख रहे हैं आप जॉर्डन, ये है इजिप्ट। ठीक है, देखिए ये है रेड सी, यहाँ है मेडिटेरेनियन सी, ये है साइप्रस जो कि एक आइलैंड कंट्री है। अगला सवाल, consider the following pairs, Kurd, Bangladesh, Madheshi, Nepal, Rohingya, Myanmar. दोस्तों हमने आपके लिए एक वीडियो लाया था रोहिंग्या इशू पे, उसको आप देख सकते हैं, यूट्यूब पे पड़ा हुआ है अभी। तो ये जो रोहिंग्या है वो कहाँ के हैं? ये म्यांमार के हैं, मेरा थर्ड सही है। मधेसी तो नेपाल के हैं ही, इस पर, इस पर मैं आप, आपके लिए वीडियो लाया था, सेकंड भी सही है। कुर्द कहाँ के हैं? कुर्द इराक के और जो अलग अलग कंट्रीज हैं उसके आजू बाजू के वहाँ के हैं। बांग्लादेश में आपको ये नहीं मिलेगा। मेरा फर्स्ट जो गलत हो गया, आंसर क्या है? आंसर है two three are correct, C is the right answer. हमने जो पहला क्वेश्चन डिस्कस किया उसमें मैंने आपको बताया था कि जो इसराइल है उसकी बाउंड्री किस किस से लगती है। अब चेक करते हैं कि आपको ये बातें याद है कि नहीं। Israel has common border with Lebanon, Syria, Jordan, Egypt. सही है क्या? जी हाँ दोस्तों, इराक की जो बॉर्डर लगती है वो लगती है लेबनान से, सीरिया से, जॉर्डन से, इजिप्ट से। अगर आपको पता था तो आपको आप, आपकी मेमोरी अच्छी है। जो टर्की है इसके इससे इसकी बाउंड्री नहीं लगती, टर्की से नहीं लगती इसकी बाउंड्री, साइप्रस से तो नहीं लगती, ये तो आइलैंड कंट्री है। ठीक है, टर्की मैंने काटा, तो मेरा बी, सी और डी तीनों गलत है। A is the right answer, Lebanon, Syria, Jordan और इजिप्ट से इसकी बाउंड्री लगती है, ऐसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है जो इंडियन एक्सप्रेस दोस्तों, उसमें एक न्यूज आई थी, irrigation tips from an arid country. ये कंट्री कौन सी है आपको बताना है, इसके बारे में हमने कुछ लाइनें दी हैं, उसको पढ़िए आप। It is world's only Jewish majority state with 74.8% being denoted as Jewish. ये जो कंट्री है इसका जो 74.8% पॉपुलेशन है वो क्या है? वो ज्यूइश है। It is a representative democracy with a parliamentary system. Proportional presentation यहाँ पे आपको मिलेगा, यहाँ पर आपको यूनिवर्सल सर्विस मिलेगा।
ये जो कंट्री है दोस्तों वो डिफेंस इक्विपमेंट को इंडिया को सप्लाई करता है। यहाँ का जो प्राइम मिनिस्टर होता है वो गवर्नमेंट का हेड होता है and Knesset is the legislature of this country. Despite being an extremely water scarce region, it export high value agriculture produce to many parts of the world. It is a developed country. ये बात ध्यान दीजिए आप, यहाँ पर देखिए चाइना क्या है, चाइना एक डेवलपिंग कंट्री है, इजिप्ट डेवलपिंग कंट्री है, इजराइल, रशिया एंड यूएई। अब बात आई इसराइल पर, रशिया पर और यूएई पर। देखिए ध्यान से, क्या रशिया में क्या ज्यूइश मेजोरिटी है? नहीं है ना, डी मैंने काटा। यूएई में क्या ज्यूइश मेजोरिटी है? नहीं है, मैंने यू भी काटा। मेरा आंसर क्या आ गया? मेरा आंसर आ गया सी, इजराइल। ठीक है, ध्यान दोस्तों कि जो इजराइल है वो एक डेवलप्ड कंट्री है, ये एक ओईसीडी का मेंबर है। अगला सवाल देखिए दोस्तों, इसको हमने डिस्कस किया है इंडियन एक्सप्रेस से। सवाल पूछ रहा है, Jainsem is the traditional attire of which Indian state? Meghalaya, Punjab, Telangana, Rajasthan. तो जो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है मेघालय। मेघालय की जो औरतें हैं वो इसको पहनती हैं। देखिए ये है वो अटायर, ये है वो पोशाक, इसको हम लोग बोलते हैं जैनसिम। जो पहनी हुई है ना, इसे हम लोग कहते हैं जैनसिम। जो मेघालय के जो खासी ट्राइब है दोस्तों, वहाँ की तीन ट्राइब काफ़ी फेमस है, गारो, खासी एंड जैंतिया। तो जो जैंतिया ट्राइब है दोस्तों वो इसको पहनती है खास करके। आंसर क्या है? आंसर है मेघालय। अगला देखिए, consider the following statements. Khasi along with their sub tribes Bhois and Wars and the Jaintias belong to the Proto-Australoid Mon-Khmer race and refer to themselves collectively as Hynniewtrep people. सही है क्या? जी हाँ दोस्तों, ये जो खासी जयंतियाँ हैं वो इस रेस से बिलोंग करते हैं। फैक्चुअल सवाल है, पहला सही है। The Garos who comprise the other half of the tribal people of Meghalaya too are matrilineal and belong to Tibeto Burman race. सही है क्या दोस्तों? जी हाँ, ये भी इसी स्टेट से बिलोंग करता है, ये इसका इस रेस से बिलोंग करता है। सेकंड भी सही है दोस्तों। अगर आपसे पूछे कि जो गारो खासी जयंतिया है वो किस राज्य की जनजाति है, क्या कहना है आपको? मेघालय। तो इसका वन और टू दोनों सही है, both one and two are correct. दोस्तों भारत का जो नेशनल कैरियर है एयर इंडिया, उसका जो शेयर है, उसका जो स्टेक सेल की बात कर रही है भारत सरकार, तो हम लोग देखते हैं एक सवाल डिसइन्वेस्टमेंट पे। As per the present policy of Government of India, the proceeds from the disinvestment in the PSUs is used for which of the following? दोस्तों हम लोग किसी भी इंडियन पीएसयू का शेयर बेचेंगे तो क्या होगा? सरकार को मिलेगा पैसा, है ना? क्यों? क्योंकि जो कंपनी थी वो सरकारी थी। अगर कंपनी का शेयर बिके तो पैसा आएगा सरकार को। ये जो पैसा आएगा वो कहाँ इस्तेमाल होगा? Reviving economically viable PSUs, social sector schemes, investment in public sector mutual funds. ठीक है, तो ये जो पैसा आएगा वो इन तीनों कामों में इस्तेमाल होगा। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, तीनों सही है। आंसर क्या है? आंसर है D, all of the above.
दोस्तों, इस पैसे को रखने के लिए एक फंड बनाया गया था। फंड का नाम क्या है? फंड का नाम है नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, एनआईएफ। इसको बनाया गया था 2005 में। इस फंड का नाम क्या है? इस फंड का नाम है national investment fund, national investment fund, ठीक है। ये जो फंड होगा वो सीएफआई के बाहर मेंटेन किया जाएगा। मतलब सीएफआई क्या? सीएफआई होता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। इस फंड से पैसा निकालना है सरकार को तो क्या करना होगा? हमें पार्लियामेंट की परमिशन लेनी होगी। ये जो पैसा है, ये जो फंड है, वो कहाँ क्रिएट किया गया है? एनआईएफ को क्रिएट किया गया है पब्लिक अकाउंट के अंतर्गत, ठीक है। ये फंड कहाँ है? ये पब्लिक अकाउंट के अंदर है। इसका जो पैसा है वो कहाँ इस्तेमाल होगा? इसका पैसा इस्तेमाल होगा जो सीपीएसई है, इसके जो शेयर्स हैं उसको खरीदने के लिए, जो उसका जो ऑनरशिप है दोस्तों उसको 51% मेंटेन करी जाएगी। 51% ही क्यों? हमको मेजोरिटी शेयर होल्डिंग रखनी है ताकि जो सरकार है उसकी ऑनरशिप बनी रहे, ठीक है। जो पीएसबी हैं, पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं, उसको हम लोग रिकैपिटलाइज करेंगे इस फंड को इस्तेमाल कर करके। जो आरआरबीज हैं, आईएफसीएल, नाबार्ड हैं, एग्जिम बैंक हैं, उसमें जो सरकार है वो इन्वेस्टमेंट करेगी इस पैसे को इस्तेमाल करके। जो मेट्रो प्रोजेक्ट हैं उसमें जो इक्विटी है उसको इन्फ्यूज़ करेगा। तो ये सारे काम होंगे इस पैसे से जो एनआईएफ में रखे होंगे। मेरा आंसर है ऑल ऑफ द अबव। तो दोस्तों आज हम डिस्कस किया वो क्वेश्चंस, वो MCQs जो कि हमने फ्रेम किए हैं 3 July और 4 July के Current Affairs से। आपको वीडियो कैसा लगा आप हमें बताइए। इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। अगर आप हमारे कोर्स में इंटरेस्टेड हैं दोस्तों तो आप इस नंबर कॉल कर सकते हैं। तो अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, take care.